नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका SarkariDream YouTube channel में। जैसे कि मैंने इससे पहले एक Video बनाई थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि बिना ज्वाइनिंग लेटर के भी आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो कि नहीं। तो उस Video के नीचे मुझे बहुत सारे कमेंट्स आए कि सर पुलिस केस दर्ज हो, हो गया है, किसी जलने वालों ने केस दर्ज कर दिया है या पड़ोसी ने कर दिया है या अपने जो चाचा का लड़का है, चाचा है या भाई है, बहन है, कोई भी है, उन्होंने केस कर दिया है, झगड़ा हो गया ज़मीन की वजह से, घर के वजह से, कुछ ना कुछ हो गया है, तो उसी वजह से जो पुलिस में एफआईआर दर्ज हो गई है, तो क्या मेरा कैरेक्टर सर्टिफिकेट बनेगा, मुझे ज्वाइनिंग में कुछ प्रॉब्लम होगी? ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन मेरे पास इंस्टाग्राम पर आए थे और Video के नीचे तो मतलब बौछार कर दी थी। तो मैं आपको इस Video में एकदम कंप्लीट जानकारी बताने वाला हूँ, एकदम सटीक जानकारी बताने वाला हूँ कि आपके ऊपर अगर केस हुआ है तो भी आप अपना कैरेक्टर सर्टिफिकेट बना सकते हो। वो कैसे, इस Video को कंप्लीट ज़रूर देखना, आपको अपना जवाब मिल जाएगा, ठीक है। और लास्ट में लाइक सब्सक्राइब जरूर कर देना ताकि मैंने दी हुई जानकारी आपको अच्छी लगे तभी करना, अदरवाइज़ मैंने दी हुई जानकारी अगर आपको अच्छी ना लगे तो आप लाइक भी मत कर देना और सब्सक्राइब भी मत करना, ठीक है। तो पहले आप Video देख लो, उसके बाद आप सोचना कि लाइक करने लायक Video है या नहीं। सबसे पहले आपके ऊपर सिर्फ एफआईआर दर्ज हुई है या सिर्फ शिकायत लगाई है, ये पहले आप पुलिस स्टेशन में जाके पता करो, ठीक है। अगर किसी ने सिर्फ आपकी शिकायत की है कि ये बंदा मुझे परेशान करता है, ऐसा वैसा झूठ मूठ की आप ऊपर अगर शिकायत की है तो वो तो डरने वाली बात ही नहीं है, उसमें उसमें कुछ भी नहीं होता है, ठीक है। दूसरा बात, अगर आपके ऊपर एफआईआर दर्ज हो गई है तब भी कुछ डरने वाली बात नहीं है। एफआईआर दर्ज हो जाती है, उसका कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। आपको एक बात पहले आप समझ लीजिए, अगर आपके ऊपर एफआईआर दर्ज हो गई है, ठीक है, और वो ख़त्म भी हो गई है, तो आपको कोई भी डरने वाली बात नहीं है। ये दूसरी कंडीशन। अगर आपके ऊपर एफआईआर अभी भी चल रहा है, ठीक है, और वो कोर्ट तक चली गई है, और कोर्ट से अगर आपको कोई भी मतलब आपको कोर्ट ने कोई भी सज़ा नहीं दी है, ना कोई सौ रुपये से ज़्यादा का आपसे फ़ाइन भरा है, ऐसी कोई भी कंडीशन नहीं हुई है, तो आपको डरने वाली कोई भी बात नहीं है। पहली कंडीशन, अगर आपके ऊपर सिर्फ शिकायत हुई है, कोई डरने की बात नहीं है। दूसरी कंडीशन, आपके ऊपर एफआईआर हुई थी लेकिन वो ख़त्म हो गई, फिर भी कोई डरने वाली बात नहीं। तीसरी कंडीशन, अगर आपके ऊपर केस हुआ है और वो अभी भी चल रहा है, तब भी कोई डरने वाली बात नहीं। चौथी कंडीशन जो कि सबसे ख़तरनाक है, अगर आपके ऊपर एफआईआर भी हो गई, आपकी वो केस जो है वो कोर्ट में भी चली गई और कोर्ट ने आपको सौ रुपये से ज़्यादा का चालान भी भराया है और आपको सज़ा भी सुनाई है, इस कंडीशन में आपका कैरेक्टर सर्टिफिकेट नहीं बनता है। एक बार फिर से दोहराता हूँ, ध्यान से सुनिए। अगर आपके ऊपर एफआईआर दर्ज हुई है, वो एफआईआर कोर्ट तक भी चली गई, कोर्ट में आपको सज़ा भी मिली है, आपसे कुछ चालान भी भरवाया है, तो इस कंडीशन में आपका कैरेक्टर सर्टिफिकेट नहीं बनता है। लेकिन सिर्फ और सिर्फ केस हुआ है, आप कोर्ट में गए भी नहीं और कोर्ट ने आपको कोई सज़ा भी नहीं सुनाई है, तो और वो केस ख़त्म भी हो गई है, ऐसी कोई भी कंडीशन है तो बिल्कुल डरने वाली कोई भी बात नहीं है, ठीक है। मैं आपको इसका पूरा सबूत भी दिखा देता हूँ ताकि आप और अच्छी तरीके से समझ सको।
तो दोस्तों आपके सामने जो न्यूज़पेपर कटिंग दिख रही है ये एकदम ऑफिशियली ओरिजिनल न्यूज़पेपर कटिंग है, ये कोई मतलब फेक वगैरह नहीं है, ठीक है। इसमें एकदम साफ-साफ लिखा है कि एफआईआर में नाम होने पर भर से नहीं बिगड़ेगा किसी का चरित्र। मतलब अगर आपके ऊपर किसी भी एफआईआर दर्ज की जाती है तो इससे भी आपका जो है कैरेक्टर का जो है सर्टिफिकेट बन जाता है, मतलब इस किसी का चरित्र ख़राब नहीं होता है, ठीक है। और इसका एकदम आप ठीक से पढ़ोगे तो यहाँ पे एकदम साफ-साफ मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। गृह विभाग के आदेश के आलोक में मंगलवार को पुलिस मुख्यालय ने एक आदेश जारी कर चरित्र सत्यापन की लेकर जिला पुलिस की ओर से की जाने वाली कार्रवाई को स्पष्ट किया है। पुलिस मुख्यालय निर्देश दिया गया कि पुलिस द्वारा किसी भी व्यक्ति के संबंध में समर्पित सत्यापन प्रतिवेदन अत्यंत संवेदनशील दस्तावेज है। इसके बिना विलंब के आवेदक को परेशान किए बगैर सही सही तैयार किया जाना जरूरी है। आलेख में किन किन मामलों के चरित्र स्थापन की जरूरी होगी ज़रूरत होगी, इसे भी स्पष्ट किया गया है। आदेश में कहा गया है कि संज्ञेय अपराधों के संबंध में यदि कोई व्यक्ति प्राथमिक या अप्राथमिक अभियुक्त रहा है लेकिन जांच के बाद आरोपी नहीं किया गया हो तो सत्यापन प्रतिवेदन को कोई टिप्पणी नहीं की जाएगी। मतलब कोई आ, उस आपके ऊपर एफआईआर दर्ज की गई और उसमें आप आ, निर्दोष साबित होते हो तो इसमें कोई भी कंडीशन नहीं है, ठीक है। आपको हंड्रेड परसेंट आपका कैरेक्टर सर्टिफिकेट मिल जाएगा, ठीक है। दूसरा जो है अभियुक्त हो रहा है लेकिन जांच के बाद आरोपी नहीं किया गया तो सत्यापन को कोई भी टिप्पणी नहीं की जाएगी। साथ ही में संदिग्ध घोषित किए गए व्यक्ति पर भी टिप्पणी नहीं की जाएगी। मतलब साफ है कि पुलिस केवल एफआईआर में नाम होने से किसी भी चरित्र नहीं बिगाड़ पाएगी। इसके अलावा न्यायालय द्वारा किसी आरोपी व्यक्ति के विरुद्ध यदि संज्ञान नहीं लिया जाए अथवा किसी चरण में मुकदमा खारिज कर दिया जाए तो विचार के बाद दोषमुक्त कर दिया जाए तो चरित्र सत्यापन प्रतिवेदन में उसकी प्रविष्टि नहीं होगी। मतलब आपके ऊपर एफआईआर भी दर्ज हो गई, आप कोर्ट में भी चले गए और कोर्ट ने आपको बरी कर दिया, आपके ऊपर जो भी कुछ मुकदमा दायर किया गया था, एफआईआर दायर की गई थी, वो एकदम झूठी निकली या आप उससे बरी हो जाते हो, तो इस कंडीशन में भी आपको कैरेक्टर सर्टिफिकेट मिल जाता है। अभी इसमें एक एक बात मैं आपको और एक बताना चाहता हूँ। देखिए, अगर आपके ऊपर एफआईआर हो जाती है तो भी तो कोई डरने वाली बात नहीं, आपके ऊपर एफआईआर भी हो गई, आपकी केस कोर्ट में भी चली गई तो भी कोई दिक्कत की बात नहीं। कोर्ट ने अगर आपको सज़ा सुना दी तो कुछ प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन अगर कोर्ट ने आपको बरी कर दिया तो कोई डरने वाली बात ही नहीं है। उसके बाद अगर आप आपके ऊपर केस हो हो गई है और वो कोर्ट में अभी पेंडिंग में है, ठीक है, मेरे पास एक कमेंट्स किया गया था, उसी के रिगार्डिंग में ये क्वेश्चन ले रहा हूँ। अगर आपकी केस वहाँ पे पेंडिंग है तो आप फिर भी, आपकी केस पेंडिंग है फिर भी आप एफ आई जो कैरेक्टर सर्टिफिकेट के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो।
उससे क्या होगा कि आपकी जो प्रोसेस है कोर्ट में वो जल्दी से जल्दी होने के चांसेस हो जाते हैं, क्योंकि आपने ऑलरेडी पुलिस के ऊपर प्रेशर किया है कि मेरे जो प्रोसेस है, मतलब मेरा ज्वाइनिंग लेटर आ गया है, मैं सरकारी नौकरी में हूँ या कुछ किसी भी जॉब के लिए मैं अप्लाई कर रहा हूँ, तो उसके लिए मुझे कैरेक्टर सर्टिफिकेट चाहिए। तो कोर्ट में क्या है, उसकी अर्जी जाती है और अर्जी जाने के बाद आपका जो मामला है कोर्ट का वो जल्दी से जल्दी निपटा कर आपको कैरेक्टर सर्टिफिकेट देने की कोशिश की जाती है। तो अगर आपका ऐसा कोई पेंडिंग प्रोसेस है तो पेंडिंग होना मतलब आप गुनहगार हो ऐसा नहीं होता है, पेंडिंग है आपकी केस तो वो कुछ समय लगता है, ठीक है, लेकिन वो क्लियर जैसे ही हो जाता है उसके बाद आपको मिल जाता है। लेकिन आपको दो दो साल इंतज़ार करना पड़ेगा ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो आज की इस Video में मैंने आपको बता दिया कि अगर आपके ऊपर किसी ने झूठी एफआईआर दर्ज कर दी है, जलने वालों ने, दुश्मनों ने, किसी ने भी, भाई बंधु जो भी है आपके, ठीक है, रिश्तेदारी होते हैं ज़्यादातर, मुझे पता है, और उन्होंने अगर आपके ऊपर एफआईआर दर्ज कर दी है तो कोई भी डरने वाली बात नहीं है। जब तक आपको कोर्ट सज़ा नहीं सुनाता तब तक आप मुजरिम साबित नहीं होते। भले आपके ऊपर एक क्या सौ एफआईआर दर्ज हो जाए, आपको डरने वाली कोई भी बात नहीं है। आज की इस Video में मैंने आपको जितना मुझसे हो सका मैंने समझाया है। अगर आपको फिर भी नहीं समझ में आता है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हो। मेरा इंस्टाग्राम आईडी SarkariDream है, आप मुझे वहाँ, वहाँ पे ऑफिशियली अपनी प्रॉब्लम बता सकते हो। उसका जो भी कुछ रिप्लाई होगा मैं आपको दूंगा, जितना मुझे आता है, जितना मुझे पता है, ठीक है। हर कोई मतलब, अ, सर्वगुण संपन्न नहीं होता है, ठीक है, इस बात को हमेशा याद रखना। हर किसी को हर चीज़ नहीं आती है, तो यही है। लेकिन मेरे पास जितना एक्सपीरियंस है, जितना मैं मुझे पता है, मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। चैनल के साथ जुड़े रहिएगा, और भी कोई अपडेट आएगी आप मुझे जिस टॉपिक पर Video बनाने के लिए रिक्वेस्ट करोगे मैं बना दूंगा। Video अच्छी लगी तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलता हूँ नए और फ्रेश Video के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।